आज बनाएंगे matka malai kulfi, जो बाज़ार में मिलते हैं, ठेले वाले लेके बैठते हैं ना, वही बनाएंगे। और बहुत ही सिंपल सा रेसिपी है, बस तीन इंग्रेडिएंट्स में ये बन के तैयार हो जाते हैं और टेस्ट बिल्कुल वैसे ही आती है। तो उस रेसिपी को घर में बनाने के लिए इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, आपको बहुत पसंद आएंगे। बहुत ही सिंपल सा रेसिपी है, ना कोई मोल्ड की ज़रूरत है, ना कुछ ज़्यादा सामान की ज़रूरत होती है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। और ये वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए एक कढ़ाई ले लेंगे जो कि हेवी बॉटम वाला हो और उसमें डाल देंगे दूध। तो यहाँ पर मैंने फुल फैट मिल्क ले लिया है और इसे हमें तीन कप लेना है, मतलब मैं जितना बनाऊंगी उस हिसाब से मुझे तीन कप चाहिए। और अभी इसे गर्म करने के लिए छोड़ देंगे। गैस का फ्लेम पहले मीडियम टू हाई रखेंगे और इस तरह से लगातार चलाते रहेंगे ताकि दूध तलवे पे ना लगे। और फिर इसमें डाल देंगे आधा कप चीनी। तो मैंने अपने टेस्ट के हिसाब से आधा कप लिया है, अगर आप ज़्यादा चीनी पसंद करते हो तो थोड़ा ज़्यादा आप इसमें ऐड कर सकते हो। तो चीनी को अभी दूध में घोल लेंगे और दूध को उबाल आने तक इस तरह से छोड़ देंगे। साथ में हमें चाहिए कस्टर्ड पाउडर। यहाँ पर मैंने डेढ़ चम्मच कस्टर्ड पाउडर ले लिया है, पर आप चाहो तो आधा कस्टर्ड पाउडर और आधा कॉर्नफ्लावर भी डाल सकते हो। और साथ में चाहिए आधा कप दूध, और ये एकदम ठंडा दूध है, गर्म दूध इसमें बिल्कुल ना डालें। तो इसे अच्छी तरह से घोल लेंगे। पर मैंने जो कहा कि अगर आपके घर में कस्टर्ड पाउडर ना हो तो इस जगह पर आप कॉर्नफ्लावर भी डाल सकते हो, क्योंकि दोनों एक ही चीज़ है लगभग। कस्टर्ड पाउडर में थोड़ा ज़्यादा सामान डालते हैं तो उस वजह से उसका फ्लेवर थोड़ा सा अलग होते हैं। तो अच्छे से घोल लेंगे अभी इसको, बिल्कुल भी लम्फ नहीं होनी चाहिए। और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे बिस्किट्स। तो यहाँ पर मैंने ब्रिटानिया मारी ले लिया है। आपके पास कोई भी बिस्किट्स हो जिसमें कोई फ्लेवर ना हो, मतलब कोई अलग से फ्लेवर ना हो, जो होते हैं ना इलायची वाला फ्लेवर वाला बिस्किट्स, मसालेदार बिस्किट्स, ये सब बिल्कुल ना लें। जो बिस्किट में वो न्यूट्रल फ्लेवर होते हैं वैसा ही बिस्किट्स हमें चाहिए। आप पार्ले जी ले सकते हो या फिर उसकी जगह पर हॉर्लिक्स बिस्किट्स, ये सब आप ले सकते हो। तो अभी इसे पाँच मिनट के लिए इस तरह से डुबो कर रख देंगे तो बिस्किट्स अपने आप एकदम सॉफ्ट होने लगते हैं। तो एक बार ये बिस्किट सॉफ्ट हो जाए उसके बाद वापस से इसे एक विस्कट की मदद से या फिर चम्मच की मदद से या फिर फोर्क की मदद से इसे इस तरह से दबा दबा कर मिक्स कर लेंगे और घोल लेंगे, ताकि ये जो मिक्सर बने ये बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा और क्रीमी बने। तो ये सीक्रेट होते हैं ठेले वाले मटके कुल्फ़ी का। आप चाहो तो इसे मिक्सी में घुमाकर भी स्मूथ कर सकते हो, पर ये देखिए यहाँ पर ये अच्छे से स्मूथ हो गए हैं। तो इसे अभी साइड में रख देंगे। और दूध एक बार गर्म हो जाए, इसमें एक बॉयल आ जाए तो फिर उसमें ऐड कर देंगे कस्टर्ड का ये जो मिक्सचर है इसको डाल देंगे। आपके पास अगर घर में कस्टर्ड पाउडर ना हो या फिर कॉर्नफ्लावर भी ना हो तो आप बिस्किट को डबल पोर्शन में कर दीजिए। मतलब यहाँ पर मैंने पाँच बिस्किट ले लिया है, आप चाहो तो इसमें दस या फिर आठ भी कर सकते हो अपनी ज़रूरत के हिसाब से, अगर ये सब चीज़ आपके पास ना हो तो। तो उसके लिए आपको बिस्किट को थोड़ा सा दूध में भिगो कर रखना है और सेम प्रोसेस में कर लेना है। तो कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद आप देख सकते हो ये काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा बन गए हैं दूध पर। इस स्टेज में हमें इसे नहीं छोड़ना है, इसे थोड़ा और पकाना है ताकि ये थोड़ा और ज़्यादा गाढ़ा बन जाए। और ये साइड में जो फ्रॉथ है ये भी नहीं इस तरह से होना चाहिए, हमें सबको एक साथ मिलाना है। और उसी के बाद फ्लेवर के लिए इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर, एक चौथाई चम्मच लिया है मैंने। तो इलायची पाउडर को अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। कोई भी कुल्फ़ी हो उस पर थोड़ा सा इलायची पाउडर डालने से उसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छे आते हैं। और वैसे भी इसमें हमने कुछ फ्लेवरिंग इंग्रेडिएंट्स तो नहीं डाले हैं, तो इसके लिए थोड़ा सा इलायची पाउडर इसमें ज़रूर से ऐड करें। अगर इलायची पाउडर ना हो तो बस चार पांच इलायची को फोड़ के भी आप इसमें डाल सकते हो और बाद में इसे निकाल लें। आप चाहो तो इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हो छोटे छोटे टुकड़ों में काट के, पर मैंने इसे सिंपल बनाया है, कोई भी ड्राई फ्रूट्स मैंने इस पर यूज़ नहीं किया है। तो एक बार ये मिक्स हो जाने के बाद आपको कैसे पता चलेगा कि ये तैयार है, तो एक करछी इसमें इस तरह से घुमाइएगा और उल्टे साइड में देखिएगा, अगर इसमें जो दूध का मिक्सचर है वो पूरी तरह से लगा हुआ हो तो समझ लीजिएगा कि आपका ये कुल्फ़ी वाला मिक्सचर एकदम रेडी है। अगर ये एकदम बह जाते हैं तो मतलब इसे हमें और ज़्यादा पकाना है। तो ये हमारा मिक्सचर तो रेडी हो गए हैं। तो अब इसे पूरी तरह से ठंडा कर लेंगे। गर्म रहते हम बाकी काम नहीं कर सकते, तो या तो पंखे के नीचे इसे पूरा ठंडा कर ले या फिर इस तरह से करछी की मदद से चला चला कर इसे रूम टेम्परेचर में पूरी तरह से ठंडा कर ले, ऊपर मलाई जमने ना दे। तो ये पूरी तरह से ठंडा हो चुके हैं। तो अभी इसे एक ग्लास में निकाल लेंगे ताकि हम इसे मोल्ड में अच्छे से पोर कर सकें, क्योंकि ये काफ़ी फैला हुआ है तो उस वजह से मोल्ड में पोर पोर करने के लिए थोड़ा सा छोटा चीज़ हमें चाहिए, तो इसके लिए इसे ग्लास में डालेंगे। और फिर मोल्ड के लिए हमें चाहिए प्लास्टिक्स के बॉक्स, क्योंकि इसे हम चार टुकड़ों में डिवाइड करेंगे तो कोई भी इस तरह का बॉक्स हो या फिर ऐसा जार हो तो उसमें आप इसे यूज़ कर सकते हो जिसमें अंदर से कोई भी गड्ढा ना हो या फिर कोई भी शेप ना हो, तो उसे निकालने में काफ़ी दिक्कतें होती है। तो उस वजह से एकदम सिंपल प्लास्टिक का जो डब्बा होता है उसे यूज़ कर लीजिए, या फिर टिफ़िन बॉक्स में भी आप इसे बना सकते हो। मसाला जो छोटे छोटे बॉक्स में रखते हैं उसे में भी आप इसे रख सकते हो। और इसे भरना हमें पूरा नहीं है, बस तीन चौथाई पोर्शन तक हमें इसको भरना है, ज़्यादा ऊपर तक हम इसे नहीं भरेंगे, नहीं तो ये बहुत बड़ा बड़ा कुल्फ़ी बनेंगे।
तो अभी इसका ढक्कन टाइट से बंद कर देंगे और इसे फ्रिज में ओवरनाइट के लिए छोड़ देंगे। और ये बहुत ही आसानी से जम के तैयार हो जाते हैं और बहुत जल्दी हो तो कम से कम छः से सात घंटे के लिए इसे फ्रिज में छोड़ दें। तो ये देखिए, ये तो पूरा जम के तैयार हो गए हैं। तो अब इसे खोल के डिमोल्ड कर लेंगे। तो इसे डिमोल्ड करने के लिए पहले एक चाकू की मदद से इसमें इस तरह की निशान बना लेंगे, क्योंकि ऐसे ही हमें इसे बाद में भी काटना है। तो ऐसे ही रहते इसमें डाल देंगे ये स्टिक्स जो कुल्फ़ी के लिए आते हैं, तो इसे डाल देंगे। अगर आपके पास ऐसा ना हो तो आप टूथपिक या फिर बैम्बू स्टिक्स स्क्यूअर्स का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो इसे लगा देंगे और फिर इसे लगाने के बाद चाकू की मदद से इसे खोल लेंगे। तो इसे हथेली से इस तरह से रब कीजिएगा तो बाहर के पोर्शन में ये लूज़ हो जाएंगे और ऊपर से चाकू को थोड़ा सा घुमाने से ये थोड़ा सा लूज़ हो जाते हैं और इसे निकालना बहुत ही आसान होता है, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है। बस उल्टा करके इसको थोड़ा सा इसकी स्टिक्स को पकड़ के निकाल लीजिए और ये इस तरह से निकल जाते हैं। और फिर जैसे हमने निशान लगाए थे पहले, उस हिसाब से हमें इसको काट लेना है इस तरह से। तो ये देखिए, घर पे ऐसा कुल्फ़ी बनाना बहुत आसान होते हैं। इसके लिए बहुत ज़्यादा सामान ज़रूरत नहीं होते हैं और मोल्ड वैसे कुछ भी नहीं चाहिए हमें। बस इसको इस तरह से बनाइए, घर पे स्टोर करके भी आप रख सकते हो। कम से कम सात दिन तक आप इसे डीप फ्रीज़र में स्टोर करके रख सकते हो, पर उससे आपको एक प्लास्टिक रैपर की मदद चाहिए, तो उससे रैप करके आप सात दिन तक इसे स्टोर करके रख सकते हो और जब भी मन चाहे इसे निकाल के खा सकते हो, सबको खिला सकते हो। टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छी आती है इसके। घर पे इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपको बहुत पसंद आएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। और आज की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और हाँ, एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं।